क्या इंडिया गडबंधन की ताकत से डर गई है बीजेपी जिसके चलते उसने चंडिगड मेयर चुनाव जो है वो छे फरवरी तक स्थागित कर दिये हैं मुद्दा नमबर दो क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी राज्यों का हक मारना चाहते थे उनका अपना फाइनांस कमिशन जो है राज्यों को कुल टाक्स का 42 फीसिदी देना चाहता था मगर 2015 में प्रधान मंत्री उसका विरोध क्यों कर रहे थे और ये बात किसी और ने नहीं नीती आयोग के प्रभुक बीवी सुब्रमानियम ने कही है खबर क्या है दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि Center for Social Economic Progress उनका एक YouTube लाइव चल रहा होता है और इस YouTube लाइव में नीती आयोग के प्रभुक सुब्रमानियम साहब अपनी बात कह रहे होते हैं Finance Reporting पर मगर उससे पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि संसद के अंदर प्रधान मंत्री ने देश को क्या कहा था क्योंकि प्रधान मंत्री ने जो बात संसद में कही थी और नीती आयोग के प्रमुक सुब्रमानियम साहब जो कह रहे हैं उसमें जमीन आस्मान का फर्क है सुब्रमंडियम साहब की माने तो प्रधान मंत्री ने राज्यों को कुल टैक्स का 42 फीस्दी दे जाने का विरोध किया था और कहता नहीं इन्हें सिर्फ 33 फीस्दी दिया जाए मगर आपके स्क्रीन्स पर दोस्तों ये हैं वाई वी रेड़ी जो कि फाइनांस कमिक्शन के अध्यक्ष भुआ करते थे उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के इस सुझाव का विरोध किया और फिर आखिरकार के इंद्र सरकार को कुल टैक्स का 42 पिसदी राज्यों को देना पड़ा मगर प्रधान मंत्री इसका विरोध कर रहे थे संसब के अंदर प्रधान मंत्री ने क्या बात कही पहले मैं आपको वो सुनाता हूँ सुनिए प्रधान मंत्री ने क्या कहा था विरोध करने की बावजूद तो सुना आपने प्रधान मंत्री संसद में देश को ये बता रहे थी कि फाइनांस कमिशन में कई लोग जो हैं 42 फीसिदी दिये जाने का विरूद कर रहे थे जबकि खुद सुब्रमन्यम साहब कह रहे हैं कि प्रधान मंत्री ने इसका विरूद किया था मुद्दा क्या मैं आपको बताता हूँ 2015 में तीन लोग की बैठाक होती है वाईवी रेड़ी साहब जो कि फाइनांस कमिशन के अध्यक्ष थे सुब्रमन्यम साहब आपके स्क्रीन्स पर जो कि उस वक्त प्रधान मंत्री कारयाले में जॉइंट सेक्रेटरी थे और खुद प्रधान मंत्री नारेंद्र मोदी वाईवी रेड़ी क्या कहते हैं मैं आपको बताता हूँ VV redy अबटाक में कहते हैं कि जो हमारा कुल टैक्स है उसका 42 पीसिदी राज्यों को जाना चाहिए प्रधान मंत्री इस बेटाक में इसका विरोध करते हैं कहते हैं नहीं 42 पीसिदी नहीं सिर्फ 33 पीसिदी दिया जाना चाहिए मगर फिर वाईवी रेड़ी उनसे कहते हैं कि प्रधान मंत्री करना तो यही पड़ेगा और वाईवी रेड़ी के दबाव के चलते आखिरकार राज्यों को 42 फिसदी मिलता है बड़ा सवाल यह दोस्तों तो फिर देश के सामने आकर प्रधान मंत्री घलत बयानी क्यों कर रहे थे मैं जूट शब्द का इस्तमाल नहीं करूँगा क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी देश के प्रधान मंत्री है और उनके लिए इस शब्दावली कम इस्तमाल नहीं करना चाहता हूँ मैं कहना चाहता हूँ कि आपने संसंद में उनका बयान सुना प्रधान मंत्री आखिर गलत बयानी क्यों कर रहे थे अब मैं आपको दोस्तों उस यूट्यूब लाइफ का वो हिस्सा सुनाना चाहता हूँ जिसमें बीवी सुब्रमण्यम साब जो हैं वो अपनी बात रख रहे थे और उन्होंने बताया किस तरह से वाईवी रेड़ी ने उनसे कहा प्रधान मंत्री को तो मानना पड़ेगा आपको अपने बॉस को समझाना पड़ेगा सुनियें क्या कहा था सुब्रमण्यम्न 14th Finance Commission वाई भी डेड़ी रेसे देवलिशन तो स्टेट्स तो 42 पर्टीट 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 अवे थे गजे आफ तो दोस्तों ये जो यूट्यूड लाइवेन अजय्से ही ये वायरल होता है और जैसे Reporters Collector, जिसने Reporting की होती है, वो लोग इस मुद्दे पर सुब्रमणियम साहब को सवाल भेशते हैं, और प्रधानमंत्री कारयाले को सवाल भेशते हैं, वित्तमंत्राले को सवाल भेशते हैं, तो बहुत ही रहसमय तरीके से ये जो YouTube Live है, उस YouTube चैनल से हट जाता है, मैं आपको बतलाना चाहता हूँ, कि इस मुद्दे पर, अलजजीरा क्या कह रहा है, सुब्रमणियम, the Ministry of Finance and the PMO, डिड नॉट रिस्पॉंड to the Reporters Collective's Detailed Queries, उसमें ये बताया जा रहा है कि उन्होंने बहुत विस्तृत जवाब मांगे थे, मैं अगर उसका जवाब नहीं दिया गया, इस घटना करम को लिक, और यही नहीं, वो जो विडियो है, उसे आफलाइन कर दिया जाता है, उसे हटा दिया जाता है, मैं आज आपको कि भाच्पा को मजबूत कीजे, क्योंकि हम, तमाम जो रीजनल पार्टीज हैं, उसे खत्म कर देना चाहते हैं, अब याद कीजे, मैंने कारक्टर्ट की शुरुवात में क्या कहा था, क्या भाच्पा देश के संगी धाचे के खिलाफ है, और मैं ऐसा क्यूं कह रहा हूँ, उसके दो कारण हैं, पहली बात, जेपी नडडा जो ये कहते हैं, भाई, शेत्री दलों को खत्म कर देना चाहिए, और प्रधान मंत्री, जो राज्यों को, जो वित्तिय अलोकेशन है, उसे कम करना चाहते हैं, 42 फीसिदी की जगा, 33 फीसिदी करना चाहते हैं, क्या ये बात आपको अटबटी नहीं लगती, आखिर क्या वज़ा है, कि प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी, सारी ताक्त अपने पास रखना चाहते हैं, क्या वज़ा है कि भारती जनतापाटी, सारी ताकट जो है वो केंद्र सरकार के पास रखना चाहती है और शेत्री अदलों को हमेशा के लिए खत्म कर देना चाहती है यह सवाल तो उठना चाहिए ना और स्वाभाविक से बाते दोस्तों इसे कॉंग्रिस में बड़ा मुद्धा बनाया है क्या कहनी है स्मुद्ध पर सुप्रिय अशुनेत आपके स्क्रीन्स पर जब मोदी जी नए नए प्रधान मंत्री बने थे तब राज्यों को पार्टनर बताने जैसी लच्छेदार बाते करते थे लेकिन सच तो ये है कि 2015 में जब चौधवा वित आयोग ने कुल टैक्स का 42 फीस्दी राज्यों को देने की बात की तब प्रधान मंत्री मोदी ने जीतोड कोशिश की कि राज्यों को ये पैसा ना मिले लेकिन आयोग के अध्यक्ष वाईवी रेड़ी नहीं माने और राज्यों को उनका हक मिला लेकिन यही है नरेंद्र मोदी की असलियत हाती के दात, खाने के कुछ, दिखाने के कुछ और आप जानते हैं सबसे बड़ी वड़मना क्या है, जब नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, यानि कि जब प्रधान मंत्री चाइना हो, हर मुद्बे पर आप पल्टी मार लेते हैं, दोहजार चौदा से पहले आप कहते थे कि चाइना को लालाग दिखाओ, लालाग दिखाओ, लालाग दिखाओ, लालाग दिखाओ, दोहजार चौदा के बाद अब आपके मुझे चाइना शब नहीं निकलता, जब तो उठना लाजमी है ना प्रदानमंत्री क्या इससे आप मूँ मोड सकते हैं और आज जो दूसरा मुद्दा उठा रहा हूँ ना मैं आपके सामने वो भी ये बतला रहा है कि विपक्ष को लेकर सत्ता पक्ष बीजेपी में किस तरह की आलर्जी है मुद्दा है चंडिगड का दोस्तों चंडिगड का मुद्दा तो बहुत ही शौकिंग है चंडिगड के मेयर के चुनाव हो रहे थे ब्रहस्पितिवार यानि थर्स्डे को और इसमें आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस ने गडबंधन काइम किया क्योंकि आप जानते हैं कि इंडिया गडबंधन है उसमें आम आदमी पार्टी भी है और कॉंग्रेस भी है अब ये जो गडबंधन बनने के बाद उन्हें चंडिगड के मेयर चुनावों में साफ जीत मिलने वावी मगर फिर भाजपा ने और प्रशासन ने एक डाउं चला उन्होंने चुनावों को 6 फरवरी तक मुल्तवी कर दिया कैसे पहले का कि भई प्रेजाइडिंग आफिसर बीमार है फिर कोई और आफिसर बीमार हो गया यानि कि बीमारी का बहाना देकर इन्होंने चंडिगड के मेर चुनावों कोई मुल्तवी कर दिया जबकि वहाँ पर इंडिया गडबंदन को बहुत ही आसान जीत मिलने वाली थे मैं आज आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ चंडिगड के मेर चुनावों के लिए आप यह हरकत कर रहे हैं आप कल्पना कर सकते हैं कि लोकसभा चुनावों में क्या-क्या हदकंडे नहीं अपनाए जाएंगे जब आप चंडिगड के मेर चुनावों में खुले आम ये काम कर रहे हैं सुनिए राघव चढधा कह क्या रहे हैं आपके स्क्रीन्स पर पास है आप जानते हैं कि कुल मिलाकर 36 मतदान होने हैं 36 में से 20 से अधिक वोट इंडिया के पास है और 14 से 15 वोट भाजपा के पास है यानि कि साफ तौर पे इंडिया गटबंदन ये चुनाफ जीतने जा रहा है लेकिन अपनी हार को अपनी आखों के सामने देख एक कायर बी मैं आज आपसे फिर सवाल पूछना चाहता हूँ आखिर भारती जनता पार्टी कंट्रोल्ड प्रशासन ने शुनावो को 6 फरवरी तक क्यों मुलतवी कर दिया आखिर क्या वज़ा है क्या भाजपा में इंडिया गटबंधन को लेकर नर्वसनिस है क्योंकि खबरे ये भी आ रही है दोस्तों कि दिल्ली के अंदर भी भाजपा के खिलाफ आम आदमी पार्टी और कॉंग्रिस में गटबंधन लगभग हो गया है ये बताया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी चार सीटों पर शुनाब लड़ेगी और कॉंग्रिस तीन सीटों पर ऐसी बाते हैं हो सकता है ये पलट भी सकता है मगर वहाँ पर भी लगभग गटबंधन हो गया है दोनों ने गटबंधन चंडिगड में किया और उसकी उन्हें सफलता भी दिख रही थी भाशपा इससे बॉक ला गए लिहाजा उन्होंने चंडिगड के मेयर के चुनावों को 6 फरवरी तक मुलतवी कर दिया हाई कोर्ट को इसमें दखल देना पड़ा नोटिस जारी किया है कि भाई आपने क्यों मुलतवी किया और इस पर प्रशासन ने बहुती वाहिया तर्क दिया तर्क ये दे दिया कि भाई प्रेजाइडिंग ओफिसर बीमार पड़ गए थे इसलिए रागव चड़ा कह रहे हैं कि बीमार तो बीजेपी है बहाने क्यों लगाए जा रहे हैं क्या हार को लेकर भाजपा बॉकला गई है बहराल प्रशासन क्या कह रहा है दोस्तों Indian Express में पड़के सुनाना चाहता हूं in pursuance to the report received from the senior superintendent of police regarding security and law and order situation due to schedule elections of the mayor and deputy mayor and report of the medical superintendent with regard to hospitalization of appointed nominating presiding authority annul masi due to ill health the order is issued जिक्र किया जा रहा है कानून विवस्था का वो कहा जा रहे कि बई law and order दुरूस नहीं है मैं एक बात समझना चाहता हूं चंडिगर्ड एक शेहर है ना अब तो पंजाब में आतंक बात भी नहीं है यानि कि चंडिगर्ड में भी इनसे law and order control नहीं हो रहा है किस तरह के वाहिया तरक दिये जा रहे हैं अपनी हार को टालने के लिए इसलिए मैंने कारकरम की शुरुवात में कहा था कि क्या लोकतंत्र को लेकर भारती जनता पाटी में इस तरह की आलर्जी है कि क्या संगीर ढाचे को आप इस तरह से नेस्त नाबूत करते रहेंगे क्योंकि बीवे आर सुब्रिमन्यम सहाब में जो बात कही कि किस तरह से राज्जों को उनका हक नहीं दिया गया प्रधान मंत्री ने उसका विरोध किया था और अब चंडिगर के मेर चुनावों का मुलतवी किया जाना ये दोनों ही चीजें आपस में जुड़ी हुई है ये बतलाया जाता है कि देश के विपक्ष को लेकर भाजपा का क्या रुख है और दूसरी तरफ अगर राज्यों को पैसा दिया जाता है ज्यादा उसको लेकर भाजपा का क्या रुख है खुद प्रधान मंतरी का क्या रुख है ये तमाम चीज़ें हैं जिसे नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है इस पर सवाल किया जाना जरूरी है क्या ये लोगतांत्रिक रवया है क्या ये देश के संगिय धाचे पर प्रहार है, क्या भारतिय जंता पाटी को विपक्ष से आलर्जी है, क्या साम दाम दंड भेच से वो अपनी मशिनरी के दबाव से विपक्ष को बरबाद कर देना चाहता है, एजिंसी के सारे आपने पहले आम आदमी पार्टी के धमाम नेताओं को जेल में बन कर रखा है अब आप ऐसे रास्ते ऐसे हालाद बना देना चाहते हैं कि कोई चुनाव भी नरड सके और वो भी शंडिगर्ड मेर चुनाव को लेकर नहायती शौकिंग नहायती शर्माग अब इसार शर्मा को दीजिए जासत नमस्कार स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए सच में मेरा साथी बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प इन में से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये